जय हिंद दोस्तों, आज हम केंद्रीय विद्यालय का जो पेपर हुआ है 18 फरवरी 2023 को, उसके जो ऑफिशियल आंसर की हैं उसको लेकर के आपके समक्ष उपस्थित हैं, जिसमें देखेंगे किस तरह के प्रश्न पूछे गए थे और उनका सही आंसर क्या है। आप लोगों ने क्या आंसर लगाया है उसको भी एक बार रिकॉल करेंगे ताकि आने वाले पेपर के लिए भी आपको कुछ दिशा निर्देश मिल पाए। चलते हैं पहले प्रश्न की ओर, जो कि 261 नंबर में है। आप इसमें हिस्ट्री का यह प्रश्न है। प्रश्न है कि नीचे दिए गए दो वक्तव्य हैं, यानी कथन है, यानी एक कथन है और एक दूसरा कारण है, जिसमें देखेंगे पहला प्रश्न है हड़प्पा के लोग, कथन क्या है, हड़प्पा के लोग अपनी जल आवश्यकता का ध्यान रखते थे एवं जल प्रबंध के प्रति जागरूक थे। दूसरा, उसका कारण बताया गया है कि मोहनजोदड़ो में बड़ी संख्या में कुएं खुदवाए गए थे। इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर 1 होगा, जो कि ए और आर दोनों सही है। आर ए की सही व्याख्या करता है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर 1 हुआ। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या 262, प्रस्तर निर्मित एक नग्न कबंध मूर्ति जो अपनी तक्षण तकनीक के लिए विख्यात है, किस हड़प्पीय स्थल से प्राप्त हुई है? इसका सही जवाब होगा हड़प्पा, ऑप्शन नंबर 1 इसका सही जवाब है। इसके बारे में ध्यान रखिए कि यह एक रेड स्टोन का बना हुआ है, यानी यह जो है प्रस्तर निर्मित एक नग्न कबंध मूर्ति जो है वह लाल पत्थर से बना हुआ है। इसका सही जवाब जो है हड़प्पा होगा। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या 263, इसमें है निम्नलिखित में से कौन उन पंचवग्गीय भिक्षुओं में सम्मिलित नहीं था जिन्हें गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम धर्मोपदेश दिया था? इसका सही जवाब होगा option number 2 Mahakashyap. Mahakashyap option number 2 इसका सही जवाब होगा, महाकश्यप। अच्छा, इसके बारे में ध्यान रखिए, गौतम बुद्ध ने अपना पहला धर्मोपदेश सारनाथ में दिया था, जो कि शाक्य मुनि के राजकुमार थे। इनका जन्म लुम्बिनी में हुआ था, जो लुम्बिनी नेपाल में है वर्तमान में। ज्ञान प्राप्ति की अगर बात करें तो उनको ज्ञान की प्राप्ति बोध गया में हुई थी और प्रथम उपदेश सारनाथ में दिए थे, और उनको निर्वाण की प्राप्ति जो कुशीनगर में हुआ था। इस तरह से इन सभी बातों को ध्यान में रखेंगे, जिसे धर्म चक्र प्रवर्तन सूत्र भी कहा जाता है। बुद्ध ने अपने जीवन के सर्वाधिक उपदेश कौशल राज्य की राजधानी श्रावस्ती में दिए थे और उसने अंतिम उपदेश जो है वह कुशीनगर में सुभद्र को दिया था। बुद्ध ने सर्वप्रथम तपस्सु एवं भल्लिक नामक दो शूद्रों को बौद्ध धर्म का अनुयायी बनाया था। तो इस प्रश्न से जुड़ी हुई इतनी सारी जानकारी ध्यान में रखें, जिनसे कि अधिकतर प्रश्न बनाए जाते हैं। अगले प्रश्न की ओर है, प्रश्न संख्या 264, निम्नलिखित में से कौन बौद्ध स्तूप का अंग नहीं होता है? इसमें से कौन बौद्ध स्तूप का अंग नहीं होता है? तो इसके जो फोर्थ ऑप्शन है वो आपका आंसर होगा।
शुकनाशिका यह अंग नहीं होता है। स्तूप का जो शाब्दिक अर्थ है वह किसी वस्तु का ढेर होता है। स्तूप के जो महत्वपूर्ण हिस्से हैं उसमें सबसे पहले अंड की बात करें, अंड जो है वह स्तूप का अर्धगोलाकार हिस्सा होता था। और दूसरी बात वेदिका है। वेदिका इसको रेलिंग के नाम से जानते हैं। इसका निर्माण स्तूप की सुरक्षा के लिए होता था। और तीसरा है हर्मिका। हर्मिका जो है स्तूप के शिखर पर अस्थि की रक्षा के लिए बनाई जाती हैं। तो इस तरह से ये जो तीन इससे संबंधित हैं बौद्ध स्तूप से, जबकि शुकनासिका इससे संबंधित नहीं है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या 265। कौटिल्य के अर्थशास्त्र को अपने मूल एवं अनुवाद द्वारा प्रकाश में लाने का श्रेय किसे जाता है? तो आर श्याम शास्त्री के द्वारा इसको प्रकाश में लाया गया। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर 1 होगा। ऑप्शन नंबर 1 are Ram Shastri ने ही कौटिल्य के अर्थशास्त्र को यानी कि मैन्युस्क्रिप्ट को पढ़ा था और ट्रांसलेट किया था। यह आर राम शास्त्री जो थे वह एक संस्कृत के विद्वान थे, संस्कृत के स्कॉलर थे। अच्छा, महावंश टीका में इसका उल्लेख भी मिलता है कि चाणक्य जो है यानी कौटिल्य जो तक्षशिला निवासी एक ब्राह्मण था, चंद्रगुप्त एवं चाणक्य ने मिलकर नंदवंश का उन्मूलन कर मौर्य वंश की नींव डाली थी। तो इतनी सारी जानकारी इस प्रश्न से जुड़ी हुई ध्यान में रखेंगे। प्रश्न संख्या 266 की ओर है। श्वेतांबर परंपरा के अनुसार निम्नलिखित तीर्थंकरों में से कौन स्त्री तीर्थंकर मानी जाती है? इसका सही जवाब होगा मल्लीनाथ। ऑप्शन नंबर 3 इसका सही जवाब होगा। प्रश्न संख्या 267 की ओर है। इसमें से ऑप्शन जो है आपको ध्यान रखिए कि who among the following Mauryan ruler gifted caves to the Ajivakas. निम्नलिखित में से कौन जो है आजीवक को केव गिफ्ट किया था? तो अशोक और दशरथ था। अशोक और दशरथ। अशोक ने आजीवकों के रहने हेतु बराबर की पहाड़ियों में 4 गुफाओं का निर्माण करवाया था, जिनका नाम लोमस ऋषि गुफा, कर्ण चौपार, सुदामा गुफा, विश्व झोपड़ी, इस तरह से उनके जो 4 गुफाओं के नाम अलग अलग थे। दशरथ जो कि अशोक का ग्रैंडसन पोता था, और दशरथ ने भी आजीविकों के लिए गुफाएं निर्मित करवाई थी नागार्जुन की पहाड़ियों में। इस तरह से इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर 2, जो कि 2 और 3 को रिप्रेजेंट कर रहा है, यानी अशोक और दशरथ। इस तरह से इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर 2 होगा। प्रश्न संख्या 268 की ओर है। निम्नलिखित में से किस गुप्त शासक ने सबसे कम स्वर्ण प्रतिशत वाले स्वर्ण सिक्के जारी किए हैं? इसका सही जवाब होगा विष्णुगुप्त। ऑप्शन नंबर 4 इसका सही जवाब है विष्णुगुप्त। प्रश्न था कि निम्नलिखित में से किस गुप्त शासक ने सबसे कम स्वर्ण प्रतिशत वाले, यानी सोने के सिक्के तो थे लेकिन सोना का प्रतिशत कम था, तो वह ऐसे सिक्के किसके द्वारा जारी किए गए थे? विष्णुगुप्त के द्वारा। विष्णुगुप्त को आमतौर पर गुप्त साम्राज्य का अंतिम मान्य शासक माना जाता है, जिनका कार्यकाल 540 से 550 ईस्वी माना गया है। 10 वर्षों का शासनकाल था। भारत में पहली बार सोने के सिक्के कुषाण वंश के द्वारा जारी किए गए थे। तो इतनी सारी जानकारी इस प्रश्न से जुड़ी हुई ध्यान में रखेंगे। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या 269। गुप्त शासकों ने न केवल विभिन्न प्रकार के विभिन्न प्रकारों बल्कि विविध धातुओं के सिक्के जारी किए। निम्नलिखित में से किन शासकों ने स्वर्ण, चांदी तथा तांबा एवं शीशे सभी धातुओं के सिक्के जारी किए थे? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 2, चंद्रगुप्त द्वितीय और कुमारगुप्त प्रथम। ऑप्शन नंबर 2 होगा चंद्रगुप्त द्वितीय और कुमारगुप्त प्रथम ने। अब इसके बारे में ध्यान रखिए, चंद्रगुप्त द्वितीय जिसको विक्रमादित्य के नाम से जानते हैं, उनके ही पुत्र थे गुप्त प्रथम यानी कुमारगुप्त प्रथम, जिसको महेंद्रादित्य, याद रखिएगा महेंद्रादित्य जो है कुमारगुप्त प्रथम को कहा जाता है और विक्रमादित्य चंद्रगुप्त द्वितीय को। मध्य भारत में रजत सिक्कों का प्रचलन इसी के काल में हुआ था। इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर 2 होगा। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या 270 की ओर है। अब मिलान करना है, match list 1 to list 2, list 1 को लिस्ट 2 से मिलाना है। तो इसमें ध्यान रखिए इसका जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 4 है। याद रखिएगा इस तरह से इसका सही मिलान कर लेते हैं एक बार हम कि पाटलिपुत्र वाचना जो है वह स्थूलभद्र से जुड़ा हुआ है। दूसरा मथुरा वाचना जो है वह आर्य स्कंदिल से जुड़ा हुआ है। और बल्लभी प्रथम वाचना जो है वह नागार्जुन सूरी से जुड़ा हुआ है। और बल्लभी द्वितीय वाचना जो है देवार्धिनी क्षमाश्रमण से जुड़ा हुआ है। ऑप्शन नंबर इसका जो होगा पहले 4 फिर 1 फिर 3 फिर 2। अब देखते हैं इसके ऑप्शन कौन सा है, 4 फिर 1 फिर 3 फिर 2। ऑप्शन नंबर 3 इसका सही जवाब होगा, ऑप्शन नंबर 3। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या 271। 271 इसमें भी मिलान करना है। सूची 1 को सूची 2 से मिलान कीजिए। एक तरफ देश है, दूसरे धर्म प्रचारक हैं। इसका सही जवाब होगा, इसका जो देखते हैं गांधार। गांधार जो है वह मजंतिक, ऑप्शन नंबर 3। यवन जो है वह महारक्षित से जुड़ा हुआ है। और सुवर्ण भूमि जो सोन एवं उत्तर से जुड़ा हुआ है। और अपरांत जो है यवन धर्मरक्षित, ऑप्शन नंबर 1, यानी 4 3 2 1। इसका ऑप्शन जो होगा ऑप्शन 4 3 2 1। पहले 4 था, पहले 3 था, फिर 4 था, फिर 2, फिर 1। ऑप्शन नंबर 2 होगा। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 2। चलते हैं प्रश्न संख्या 272 की ओर। निम्नलिखित वैष्णव विभूतियों को तिथि के क्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। अब इनको जो है तिथि के हिसाब से क्रम के अनुसार क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में सजाना है। सबसे पहले होगा एक नाथ मुनि, जिनका कार्यकाल 823 CE से 951 CE तक। याद रखिएगा पहले नाथ मुनि आएंगे एक नंबर में, फिर उसके बाद आएंगे रामानुजाचार्य, जिनका कार्यकाल 1017 से लेकर 1137 तक था, रामानुजाचार्य। और तीसरा है वल्लभाचार्य, जो वेदांत देशिक जो थे उनका 1269 से 1370 सी और वल्लभाचार्य जो सबसे लास्ट में 1479 से 1531 तक। यानी इसका सही जवाब होगा 1, 2, 4 और 3। ऑप्शन नंबर 3 इसका सही जवाब होगा। इस तरह से इसके क्रम को ध्यान रखिएगा। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या 273, निम्नलिखित में से किस हड़प्पन पुरास्थल से तांबे का एक रथ प्राप्त हुआ है? तांबे का एक रथ जो है वह सनौली से प्राप्त हुआ है। ऑप्शन नंबर 2 इसका सही जवाब होगा, सनौली से। लेकिन याद रखिए सनौली जो वर्तमान में वेस्टर्न उत्तर प्रदेश का हिस्सा है, यहाँ से कॉपर धातु के बने हुए बहुत सी चीज़ें प्राप्त हुई हैं, जबकि दाइमाबाद महाराष्ट्र से भी जो कॉपर के रथ के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। तो इस तरह से इन प्रश्न का सही जवाब होगा सनौली, इसका सही जवाब है। प्रश्न संख्या 274 की ओर है। 274, निम्नलिखित में से किस स्थल हड़प्पन पुरास्थल को एक विशेष प्रकार के अर्धकीमती पत्थरों का उपयोग करने के लिए स्थापित किया गया था? इसका सही जवाब होगा सोरतुगई, ऑप्शन नंबर सी यानी 3। वर्तमान में यह सोरतुगई अफगानिस्तान में है, जो कि एक व्यापारिक केंद्र था। इसी क्षेत्र के आसपास लापिस लाजुली स्टोन जो कि ब्लू रंग का मार्बल होता था और उनके खदान पाए गए हैं, जिसका यूज़ बरका शीर्ष हेड में आंखों के लिए किया जाता था। रंगीन कलर की वह मार्बल हुआ करती थी। तो इस तरह से इस प्रश्न का सही जवाब सोरतुगई होगा। प्रश्न संख्या 275 की ओर है। प्रश्न संख्या 275, हड़प्पा स्थल के विकास में निम्नलिखित में किस धातु का एक बड़े पैमाने पर योगदान था? इसका सही जवाब होगा तांबा। तांबा इसका सही जवाब है, ऑप्शन नंबर 2। तांबा का विशेष प्रयोग हुआ करता था। प्रश्न संख्या 276 की ओर है। धर्मशास्त्रों के अनुसार सामाजिक अनुक्रम में व्यक्ति का दर्जा निम्न द्वारा निर्धारित होता था, तो वह था वर्ण के आधार पर। वर्ण के आधार पर उनका सामाजिक दर्जा निर्धारित होता था। सबसे पहले ब्राह्मण, फिर उनके बाद क्षत्रिय, फिर वैश्य, फिर उनका शूद्र। यह सही क्रम है। ब्राह्मण जो यज्ञ करवाने वाले, पढ़ने पढ़ाने वाले, क्षत्रिय जो लड़ने वाले लड़ाका थे, और वैश्य जो थे वह व्यापारी लोग थे, और शूद्र जो सेवा सत्कार के लिए। तो इस तरह से वर्ण के आधार पर वर्गीकरण किया गया था। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है। प्रश्न संख्या 277 की ओर है। 277 में भी कथन और कारण से जुड़ा हुआ प्रश्न है। दो कथन जो है, गुप्त शासकों ने सबसे बड़ी संख्या में सोने के सिक्के जारी किए थे, जो कि इसे सही कथन है। और दूसरा कि उस कथन हुआ और कारण उस काल में जन सामान्य की आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी थी, यह गलत बात है। इसका कथन तो सही है लेकिन कारण गलत है, यानी ऑप्शन नंबर 3 इसका सही जवाब होगा। ए सही है परंतु आर गलत है। ऑप्शन नंबर 3 इसका सही जवाब है। प्रश्न संख्या 278 की ओर है। प्रश्न संख्या 278, इसमें क्रम से सजाना है कि इसका सही क्रम क्या होगा। तो जो महाजनपदों का जो काल है, याद रखिएगा, बौद्ध धर्म में मूर्ति पूजा का प्रारंभ हुआ यह 6 सी। याद रखिए पहले इसका जवाब महाजनपदों का उद्भव हुआ था। सबसे पहला याद रखिएगा महाजनपदों का उद्भव हुआ, सबसे पहले 1 नंबर में आएंगे। उसके बाद जो हुआ वह सुदर्शन, एक्चुअली जो छठी शताब्दी बीसी पूर्व में महाजनपद के बाद उदय हुआ था और फर्स्ट सेंचुरी एडी में बौद्ध धर्म में मूर्ति पूजा का प्रारंभ हुआ। सबसे पहले 2 फिर 1, उसके बाद सुदर्शन झील का जीर्णोद्धार किया गया और उसके बाद सातवाहन राज्य का अंत हुआ। यानी ऑप्शन नंबर 1 इसका सही जवाब होगा 2 1 3 4, 2 1 3 4, 2 1 3 और 4, इस तरह से इनका सही क्रम है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब होगा। महाजनपदों का उद्भव 6th century BC में हुआ, जबकि बौद्ध मूर्ति पूजा का आरंभ 1 सेंचुरी एडी में हुआ और सुदर्शन झील का जीर्णोद्धार 150 एडी में हुआ। सातवाहन राज्य का अंत जो लेट 3rd century में हुआ था। इस तरह से इनका सही क्रम ये रहा। तो अगले प्रश्न क्यों है 279। अब इसमें भी अरेंज करना है, arrange the following in chronological order, आपको क्रम से सजाना है। इस प्रश्न को ड्रॉप कर दिया गया है KVS के द्वारा, इसलिए इस प्रश्न को हम स्किप कर देते हैं। अगले प्रश्न क्यों है प्रश्न संख्या 280। अब यहाँ भी arrange the following yugas in chronological order, आपको भी इस युग को क्रम से सजाना है। पहला जो सतयुग था, सतयुग को क्रीता जो बोलते हैं, सतयुग था। उसके बाद त्रेता हुआ, उसके बाद द्वापर हुआ, उसके बाद कलयुग हुआ। याद रखिए तो सबसे पहले क्या होगा 3, उसके बाद 2, 3 के बाद 2, 3 2 1 4, है ना। ऑप्शन नंबर 2 इसका सही जवाब होगा, ऑप्शन नंबर 2। पहले कृति, फिर त्रेता, फिर द्वापर, फिर उसके बाद कलयुग। ऑप्शन नंबर 2 इसका सही जवाब है। प्रश्न संख्या 281 की ओर है। प्रश्न संख्या 281, arrange the following in chronological order, इसको भी क्रम से सजाना है। अच्छा, इस क्रम से जाना है तो पहले जन होगा, ऑप्शन नंबर जन होगा, फिर उसके बाद जनपद हुआ, जनपद, उसके बाद महाजनपद, उसके बाद साम्राज्य। तो याद रखिए पहले 2 फिर 4, 2 फिर 4 फिर 1 फिर 3। ऑप्शन नंबर 2 इसका सही जवाब है, याद रखिए। अगले प्रश्न क्यों है प्रश्न संख्या 282, arrange the following chronological order, इसको भी क्रम से सजाना है। अब इसमें जो है पाणिनि, याद रखिए इसके जो पाणिनि हैं उनका जो पाणिनि थे जो अष्टाध्यायी के रचयिता थे। विक्रम संवत की अगर बात करें तो इंडियन कैलेंडर है, और ह्वेन सांग की बात करें तो चाइनीज ट्रैवलर हैं, और या जो खारवेल हैं या जो कलिंगा के राजा थे। तो अब इसके बारे में समझाना है कि क्रम से सजाइए। इनका जो कालक्रम है वो पाणिनि का जो कालक्रम है वह 4th से 6 BCE रहा, और जो खारवेल हैं उनका 1st से 2nd century था, और विक्रम संवत की बात करें तो 57 BC, और ह्वेन सांग की बात करें तो 637 AD। तो इस तरह से इनका जो कालक्रम है इनको ध्यान रखिए। इसका सही जवाब होगा option number C, option number 3, जिसमें पहले फर्स्ट आएगा, फर्स्ट 1 नंबर में, फिर उसके बाद जो थर्ड आएगा खारवेल 2 नंबर में, फिर उसके बाद ह्वेन सांग उसके बाद फिर फर्स्ट, उसके बाद थर्ड हुआ, और उसके बाद फिर सेकेंड विक्रम संवत होगा, थर्ड, और उसके बाद यह फोर्थ होगा, राइट है ना। इस तरह से ऑप्शन नंबर 3 इसका सही जवाब होगा। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या 283। 283, Ashoka's contemporary king of Macedonia was, इसका सही जवाब होगा Antigonus Gonatas. Antigonus Gonatas option number 2 जो कि सही जवाब है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। एंटीगोनस गोंटास के बारे में याद कर जाइए, इनका जन्म 320 ईस्वी में पूर्व में हुआ और उन मृत्यु जो है वह 239 ईसा पूर्व में हुआ था। अशोक का जबकि जन्म हुआ 304 ईसा पूर्व में और 232 ईसा पूर्व में उनकी मृत्यु हुई। ये दोनों समकालीन थे। अगले प्रश्न की ओर है। प्रश्न संख्या 284, who among the following is considered as the father of Greek history writing. इसका सही जवाब होगा हेरोडोटस। हेरोडोटस को इसके फादर के रूप में हम जानते हैं। इस तरह से इसका सही जवाब होगा हेरोडोटस। इन्हें सर्वप्रथम इतिहास का पिता सिसरो ने कहा था। हेरोडोटस को इतिहास का पिता सिसरो ने बोला था। इस तरह से इसका जवाब सही हेरोडोटस होगा। प्रश्न संख्या 285 की ओर है। अब 285 में यह लिखा हुआ, हम्मुराबी की विधि संहिता के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? यानी याद रखिएगा यह दंड अत्यंत कठोर थे, यानी हम्मुराबी की विधि संहिता में दंड अत्यधिक कठोर था, यानी यह बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। तो उस समय पनिशमेंट बहुत हार्ड दी जाती थी। क्षमाशीलता एवं लघुकारी परिस्थितियाँ दंड को कम कर सकती थी, यह भी सही है। जब किसी पुरुष की मृत्यु होती थी तो उसकी संपत्ति का विभाजन उसके पुत्रों में हो जाता था, किंतु उसकी विधवा को उस संपत्ति के लाभ के भोग का प्रावधान था, यह भी सही स्टेटमेंट था। कोई पुरुष अपनी पत्नी को बिना कुछ दिए तलाक दे सकता था, यह यदि वह दुर्व्यवहार करती है तो इस तरह से यह भी सही स्टेटमेंट है। यानी कुल मिला के चारों स्टेटमेंट सही हैं। तो इसके ऑप्शन जो है वह ऑप्शन जो होगा केवल ए, यानी ऑप्शन नंबर 4, ऑप्शन नंबर 4 इसका सही होगा। 1 2 3 4, ऑप्शन नंबर 4 इसका सही जवाब होगा। प्रश्न संख्या 286 की ओर है। आरमाइक भाषा विस्तृत रूप से मेसोपोटामिया में किस सदी के बाद बोली जाने लगी? इसका सही जवाब होगा 1000 BCE। 1000 BCE के बाद यह अमराइक भाषा विस्तृत रूप से मेसोपोटामिया के में बोली जाने लगी थी। इसका सही जवाब 1000 BCE होगा। ऑप्शन नंबर 2 इसका सही जवाब है। अगले प्रश्न की ओर है। प्रश्न संख्या 287, रोमन इतिहास में 69वीं सी का एक वर्ष एक कुख्यात वर्ष के रूप में जाना जाता है, क्योंकि एक के बाद एक चार सिंहासन रूढ़ हुए थे। यानी ऑप्शन नंबर 4 इसका सही जवाब होगा, क्योंकि वह एक एक करके सभी चार शासक शासन पर सत्तारूढ़ हुए थे। ऑप्शन नंबर 4 इसका सही जवाब है। अगले प्रश्न की ओर है। प्रश्न संख्या 288, निम्नलिखित में से कौन सी शताब्दी प्रारंभिक व उत्तर रोमन साम्राज्य के बीच में ऐतिहासिक विभाजक थी? तो यह जो तीसरी शताब्दी थी वह ऐतिहासिक विभाजक के रूप में उभर कर सामने आई थी, थर्ड सेंचुरी। इसका सही जवाब होगा। प्रश्न संख्या 289 की ओर है।
मेसोपोटामिया की भाषा व लिपि 2000 BCE के उपरांत कई प्रदेशों के द्वारा अपनाई जाने लगी, परंतु निम्नलिखित में से उनमें एक शामिल नहीं था, उसकी पहचान कीजिए। वह कौन सी भाषा थी जिसकी पहचान की गई? वह तुर्कमेनिया। ऑप्शन नंबर 4 इसका सही जवाब हुआ, ऑप्शन नंबर 4। प्रश्न संख्या 290 की ओर है। महाभारत एक महाकाव्य के को कितने चरणों में अंतिम रूप दिया गया है? याद रखिएगा 3 चरणों में। ऑप्शन नंबर 3 इसका सही जवाब है। महाभारत को 3 चरणों में विभाजित किया गया था। महाभारत के जो रचयिता थे वेदव्यास जी थे। इन्होंने महाभारत को 3 चरणों में लिखा था। प्रथम चरण जिसमें 8800 श्लोक हैं, दूसरे चरण में 24,000 श्लोक हैं और तीसरे चरण में 1 लाख श्लोक लिखे गए। महाभारत का युद्ध कौरव एवं पांडवों के बीच कुरुक्षेत्र जो कि हरियाणा में हुआ था। महाभारत का पहला अंग्रेजी अनुवाद जो 1883 से 1896 के बीच में हुआ वह किशारी मोहन गांगुली ने किया था। याद रखिएगा, इन तमाम चीज़ों की जानकारी आप ध्यान में रखेंगे तो आपके लिए बहुत ही उपयोगी साबित होगा। प्रश्न संख्या 291 की ओर है। 291 यह संस्कृत पांडुलिपियाँ निम्नलिखित में से प्रमुखतः किस क्षेत्र में मिलती हैं? यह जो ड्रॉप कर दिया गया क्वेश्चन, इसलिए इसको भी हम स्किप करेंगे। प्रश्न संख्या 292 की ओर है। यह भी कथन और कारण से जुड़ा हुआ है। कथन जो है पूर्व मध्यकालीन भारत में शहरों की बड़ी संख्या में ह्रास हुआ था। यह बड़ी सही बात है कि उनका बड़ी संख्या में शहर का ह्रास हुआ यानी डिक्लाइन किया गया। दूसरा, सामान्य रूप से व्यापार व अर्थव्यवस्था में ह्रास हुआ था, यह भी सही है, यानी कथन भी सही है और कारण भी सही है और आर एक ही सही व्याख्या करता है, इसलिए ऑप्शन नंबर 1 इसका सही जवाब होगा। प्रश्न संख्या 293 की ओर है। The ceremonies of Sijda and Paibos were introduced by which of the following Delhi sultans. यह जो किसके द्वारा मतलब प्रारंभ की गई थी? तो बलबन के द्वारा प्रारंभ की गई थी। ऑप्शन नंबर 1 इसका सही जवाब होगा। चलते हैं अगले प्रश्न को, लेकिन इससे पहले जान लीजिए कि जो इन दो जो ईरानियन दरबारी प्रथाओं का प्रारंभ जो है, यानी जो सिजदा और पाबोस है, इसमें सर झुकाने की जो व्यवस्था थी वह ईरानियन दरबारी प्रथा थी। दिल्ली सुल्तान के जो बलबन शासक थे उन्होंने इसको इम्प्लीमेंट किया था। सिजदा का मतलब झुककर सुल्तान को नमस्कार करना एवं पैबोस का मतलब पैरों को चूमना होता था। यह प्रथा बलबन ने अमीरों के घमंड को तोड़ने अथवा दरबार के अनुशासन को बनाए रखने के लिए किया था। यह किंगशिप थ्योरी यानी राजत्व सिद्धांत के अंतर्गत यह इसको इम्प्लीमेंट किया गया था। तो इस तरह से इतनी जानकारी ध्यान में रखेंगे। प्रश्न संख्या 294 की ओर है। 294 में मैच फॉलोइंग है, मैच करना है। वलियात जो है वह स्पिरिचुअल टेरिटरी से जुड़ा हुआ है, इसका सही जवाब होगा। इसको मिलान करता हूँ, वलियात स्पिरिचुअल टेरिटरी से जुड़ा है। मुरीद जो है वह डिसिपल, मुरीद जो मतलब अनुयायी, और वाली जो था वह सक्सेसर था। A successor nominated by a Pir to carry out his work and Pir जो है, पीर जो टीचर हुआ करता था, पीर। इस तरह से सही जवाब 2 3 4 1, 3 4 1, ऑप्शन नंबर 3 इसका सही जवाब होगा, ऑप्शन नंबर 3। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या 295, which of the following scholar sants compose write in Sanskrit? किस विद्वान ने संस्कृत में रचना की थी? तो उसका सही जवाब होगा ऑप्शन रामानुजा ने भी संस्कृत में रचना की थी, रामानुज ने भी, और माधव ने भी, माधवाचार्य ने भी, और तीसरा जो वल्लभाचार्य ने भी, यानी ऑप्शन नंबर 1 इसका सही जवाब होगा। रामानुज, माधव और वल्लभ तीनों सही जवाब है। संस्कृत भाषा में इसने रचना की थी। ज्ञानेश्वर जो हैं वह एक मराठी संत थे। यह संत नामदेव के समकालीन थे, याद रखिएगा। बाकी मराठी जो है यह ज्ञानेश्वर थे, वह मराठी भाषा में उन्होंने अपनी रचना की थी। बाकी तीनों रामानुज, माधव और वल्लभ जो थे वह संस्कृत भाषा में इसकी रचना की थी। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या 296, which one of the following was not the slave of Muizuddin Muhammad bin Sham यानी मोहम्मद ऑफ गौर? इसका सही जवाब होगा बख्तियार खिलजी, ऑप्शन नंबर 3 इसका सही जवाब है, बख्तियार खिलजी। तीसरे से याद रखना है कि निम्नलिखित में कौन मुइजुद्दीन मोहम्मद बिन शाम मोहम्मद गौरी का गुलाम नहीं था? तो बख्तियार खिलजी गुलाम नहीं था, याद रखना है। सही जवाब ऑप्शन नंबर सी होगा। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या 297, which of the following statements are correct about the Sultan Wazir? Wazir के रिगार्डिंग कौन से कथन सही हैं? तो पहला जो है, during the early Sultanate period the wazirs were primarily military leaders, यह सही था, यह सही स्टेटमेंट था। In 14th century the wazir began to be considered more an expert in revenue affairs, यह भी सही स्टेटमेंट था। Khan e Jahan a converted Tailang Brahman was chosen by the Firoz Tughlaq as his wazir, यह भी स्टेटमेंट सही है। खान ए जहान द्वितीय यानी played a role of king maker after the death of Firoz Shah Tughlaq, यह भी स्टेटमेंट सही है। यानी ऑप्शन नंबर 1 2 3 4, ऑप्शन नंबर 4 इसका सही जवाब होगा, ऑप्शन नंबर 4। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या 298, which of the following Afghans said dead the Rana Sanga in the battle of Khanwa? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 1 और 2, ऑप्शन नंबर 1 और 2 यानी ऑप्शन नंबर 1 एंड 2, मोहम्मद लोदी और नासिर खान लोहानी। नासिर खान लोहानी। खानबा का युद्ध 16 मार्च 1527 ईस्वी को आगरा से 35 किलोमीटर दूर खानबा गांव में बाबर और मेवाड़ के शासक राणा संगा के बीच लड़ा गया था। पानीपत के युद्ध के बाद बाबर द्वारा लड़ा गया युद्ध एक बहुत बड़ा युद्ध था, जो कि खानबा का युद्ध, जिसके विजेता बाबर ही हुए थे। तो इतनी सारी जानकारी से जुड़ी हुई ध्यान में रखेंगे। प्रश्न संख्या 299 की ओर है।
निम्नलिखित में से कौन से सड़क मार्ग का निर्माण या मरम्मत शेरशाह द्वारा नहीं की गई थी? इसका सही जवाब होगा सिंध के समुद्री पत्तनों को जोड़ती मुल्तान से सिंध तक की जो सड़क थी वह शेरशाह सूरी के द्वारा नहीं करवाया गया था, जबकि सोनार गांव तक ग्रैंड ट्रंक रोड, आगरा से जोधपुर और चित्तौड़गढ़ तक की सड़क, लाहौर से मुल्तान, ये सब शेरशाह के द्वारा निर्मित की गई थी। लेकिन चौथा ऑप्शन इसका सही जवाब है। पूछा गया नहीं कौन सा, इसलिए Grand Trunk Road was originally built by Chandragupta Maurya. Grand Trunk की अगर बात करें तो वह मुख्य रूप से जो बनवाया गया था वह चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा ही बनवाया गया था, इनका नाम इनसे जुड़ा हुआ है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या 300, match the following list 1 to list 2। Authors हैं और पर्शियन टेक्स्ट हैं। अब देखो गुलबदन बेगम, गुलबदन बेगम की रचना है हुमायूं नामा, जो कि हुमायूं की जीवनी है। गुलबदन की बेगम जो है हुमायूं नामा, इससे जोड़ दूँ मैं इसको, गुलबदन हुमायूं नामा जो हुमायूं की जीवनी है। अच्छा, मुतमद खान, मुतमद खान जो हुमायूं की बहन थी, या गुलबदन बेगम जो हुमायूं की बहन थी। जब मुतमद खान की बात कर रहे थे अब, इन्होंने इकबाल नामा जहांगीरी, यानी यह उर्दू भाषा की पुस्तक है जो कि जहांगीर की जीवनी है, जो जहांगीर की जीवनी है इसके बारे में लिखा गया है। साकी मुस्तैद खान, साकी मुस्तैद खान जो मासिर ए आलमगीरी से जुड़ा हुआ है और यह जो है औरंगजेब के बारे में इसकी जानकारी प्राप्त होती है। जबकि काजविनी जो कि पादशाहनामा से जुड़ा हुआ है और यह जो है पादशाहनामा 3 लोगों ने मिलकर कंप्लीट किया था, काजिबनी, अब्दुल हमीद लाहौरी और मोहम्मद वारिस। यह शाहजहाँ के काल का वर्णन करता है। तो इतनी सारी जानकारी इस प्रश्न से जुड़ी हुई ध्यान में आप रखेंगे। तो अगले प्रश्न की ओर है। प्रश्न संख्या 301, इसकी बात करें। कंसीडर फॉलोइंग स्टेटमेंट्स। अब आपको स्टेटमेंट दिया गया है, इसमें से कौन से स्टेटमेंट सही हैं गलत हैं इसके बारे में बताना है। Select the correct options with their code. याद रखना है कि पहला जो है after performing his morning devotions and he and Akbar showed himself from a window on the first floor of the palace. यह सही कथन है। पूछा गया है कि कौन सा कथन सही है, याद रखिएगा इसमें जो है ना यह कथन सही है, इसका मतलब यह कथन सही है। दूसरा, large crowd of all classes of the people assembled outside the palace wall and could submit their petitions to the emperor, यह भी सही था। The practice was known as Jharokha Darshan, बिल्कुल सही। Some Hindus neither drank nor ate until they had seen the emperor, they were known as Darshaniyas, यानी ऑप्शन यह भी सही है। यानी कुल मिला के ऑप्शन 4 इसका सही हो, चारों चारों स्टेटमेंट सही हैं। तो इसका सही बताना था तो इसका सही जवाब होगा। प्रश्न संख्या 302 की ओर है। प्रश्न संख्या 302, अब कथन क्या है, स्टेटमेंट 1 और स्टेटमेंट 2 दिया गया है। The whole body of literature known as Akhlaq and antiquity grew up in the medieval Iran and India. Akhlaq e Nasiri of Nasir al Din Tusi was an Iranian work written in the first half of the 13th century. यह सही स्टेटमेंट है। यह स्टेटमेंट क्या है, सही स्टेटमेंट है। दूसरा, Akhlaq e Jahangiri was the first major work on antiquity compiled under the Mughals by Nur al Din Qazi e al Khaqani. यह एक भी स्टेटमेंट सही था, यानी दोनों कथन सही है। Statement first is true and second is also true, यानी इसका बोथ ऑप्शन, ऑप्शन नंबर 3 इसका सही जवाब, ऑप्शन नंबर 3 इसका सही जवाब होगा। Both statement first and second are true. अगले प्रश्न की ओर है, प्रश्न संख्या 303। फिरोज शाह तुगलक के शासनकाल में निम्नलिखित में से संगीत के किस क्लासिकीय शास्त्रीय ग्रंथ का अनुवाद फारसी में किया गया था? इसका सही जवाब होगा राग दर्पण, ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब है, राग दर्पण, ऑप्शन नंबर डी M4 यानी राग दर्पण इसका सही जवाब है। प्रश्न संख्या 304 की ओर है। मुगलों के शासन में निम्नलिखित में कौन सी जागीरें अमीरों को वंशानुगत एवं अस्थायी रूप से प्रदान की जाती थी? इसका सही जवाब हुआ बतन ए जागीर, बतन ए जागीर और अल्तुन तमगा जागीर, ऑप्शन 2 और 3 इसका सही जवाब होगा। अगले प्रश्न की ओर है, प्रश्न संख्या 305 की ओर है। Which of the following ranks and the titles of the mansabs holders is not correctly matched? कौन सही से मैच नहीं किया गया है? इसका सही जवाब होगा बिलो 100 जात अहादीस जो थे, अहादीस, यह गलत है, यह मैच किया हुआ, यह पहला ही ऑप्शन इसका गलत है। अगले प्रश्न की ओर है, बाकी सारे सही हैं। प्रश्न संख्या 306 की ओर है। इन 1520 यानी 1580 में निम्नलिखित में से भू राजस्व की कौन सी व्यवस्था अकबर द्वारा आरंभ की गई थी? तो दहसाला व्यवस्था जो अकबर के द्वारा प्रारंभ की गई थी। अच्छा, दहसाला व्यवस्था बहुत इंपॉर्टेंट था। दहसाला पद्धति के जो अंतर्गत अलग अलग फसलों पर पिछले 10 वर्षों में लगने वाले राजस्व का औसत निकाला गया और पिछले 10 वर्ष के उत्पादन का औसत निकालकर उसका 1/3 भाग भू राजस्व निर्धारित किया गया था। तो इस तरह से यह पद्धति अकबर के द्वारा प्रारंभ की गई थी 1580 ईस्वी में। इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर 1 इसका सही जवाब होगा। अगले प्रश्न की ओर है, प्रश्न संख्या 307। मैच करना है लिस्ट 1 को लिस्ट 2 से, लिस्ट 1 को लिस्ट 2 से। तो जमादानी जो है, जमादानी याद रखिए, जमादानी जो है वह अनुमानित राजस्व था, अनुमानित राजस्व ऑप्शन नंबर 3। हाल ए हासिल, हाल हासिल वास्तविक राजस्व संग्रहण था ऑप्शन नंबर। अतः तखफीफ ए दामी, तखफीफ ए जामी आशा से निम्न राजस्व प्राप्त एकत्रित होने पर जागीरदार को छूट देना ऑप्शन नंबर 1। और मालो जिहाद भूमि कर एवं अन्य कर हुआ करता था। इस तरह से 3 4 1 2, 3 4 1 2, ऑप्शन नंबर 1 इसका सही जवाब होगा। प्रश्न संख्या 308 की ओर है। आपको मिलान करना है, एक्चुअली कथनों पर विचार करना है। जो कथन है मोहम्मद अल सफ़ई विधि शास्त्र की सफाई परंपरा के एक संस्थापक थे और एक कुरैश थे। यह एक सही स्टेटमेंट है, यह एक सही स्टेटमेंट है। मदीना में उनके शिक्षक मलिक बिन अनस थे, यह भी सही स्टेटमेंट है। मलिक अबू हनीफा और अल सैवानी की शिक्षाओं के विरुद्ध उनके आधार पर उन्होंने स्वयं के विचार प्रतिपादित किए थे, यह भी सही स्टेटमेंट है। यानी तीनों स्टेटमेंट सही है, इसलिए इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर 4। ऑप्शन नंबर 4 इसका सही जवाब होगा। 1 2 3 तीनों के तीनों स्टेटमेंट सही हैं। प्रश्न संख्या 309 की ओर है। The tradition of authentication of Hadith through chain of narrator was known as isnad. Option number 2 इसका सही जवाब होगा। ऑप्शन नंबर 2 और इसनद इसका सही जवाब है। प्रश्न संख्या 310 की ओर है। Who were the Bedouins? Bedouins कौन थे? बेडुइंस कहते कैमल नोमेड्स, जो ऊँट खाना बदोश थे उनको बेडुइंस के नाम से जानते थे। ऑप्शन नंबर 3 इसका सही जवाब होगा। प्रश्न संख्या 311 की ओर है। प्रश्न संख्या the chief of the Mongol Dada Ulus trace their descent from which of the following Khaganate? यह इसका सही जवाब होगा कुबलाई। कुबलाई ऑप्शन नंबर 1 इसका सही जवाब होगा, ऑप्शन नंबर 1। अगले प्रश्न की ओर है। प्रश्न संख्या 312। प्रश्न संख्या 312, कंसीडर the following statements. अब इसको देखिए, इसमें जो दिया हुआ है कि तीन कथन, सीथियन पशु चित्रण से सृष्टि करता थे, यह भी स्टेटमेंट सही है, यह स्टेटमेंट सही है। दूसरा, सीथियन चित्रकला में असीरियन प्राकृतिक चित्रकला का प्रभाव छोड़ा था, यह भी सही था। असीरियन चित्रकला की तुलना में जो महलों की दीवारों पर फली फूली सीथियन चित्रकला खानाबदोश के जीवन की संस्कृति थी, यह भी सही है। यानी तीनों के तीनों सही है कथन, इसलिए ऑप्शन नंबर 4 इसका सही जवाब होगा। अगले प्रश्न की ओर है। प्रश्न संख्या 313, the island of the Bombay was acquired by the English East India Company in 1668 from whom? किससे यह ऑक्यूपाई किया गया था? इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर 3 पोर्टुगीज होगा, पुर्तगालियों से। ऑप्शन नंबर 3 इसका सही जवाब है। अगले प्रश्न की ओर है। प्रश्न संख्या 314, रैयतवारी बंदोबस्त कहाँ लागू हुआ था? रैयतवारी बंदोबस्त दक्षिण एवं दक्षिण पश्चिम भारत में लागू किया गया था। ऑप्शन नंबर 3 इसका सही जवाब होगा। प्रश्न संख्या 315 की ओर है। Who was the last Subedar of Bengal appointed by the Mughal emperor? जो लास्ट अपॉइंटेड किसने, किन कौन थे शासक? तो मुर्शिद कुली खान थे, मुर्शिद कुली खान। ऑप्शन नंबर 3 इसका सही जवाब होगा।
प्रश्न संख्या 316 की ओर है। मिलान करना है, मिलान करना है। सुरेंद्र नाथ बनर्जी, एक्चुअली देखिए बुक है, उनके द्वारा ऑथर है, उनके द्वारा रचना की गई है। सुरेंद्र नाथ बनर्जी जो a nation in making, option number 4। फिर उसके बाद मेजर जनरल शाहनवाज खान, यह जो my memories of INA and its Netaji 3। और सर वैलेंटाइन चिरोल, इन्होंने इंडिया ओल्ड एंड न्यू, और Shivanath Shastri history of the Brahmo Samaj इसकी रचना किए थे। यानी ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब होगा, 4 3 2 1। अगले प्रश्न की ओर है। प्रश्न संख्या 317 की ओर है। In English East India Company got Diwani rights from Emperor Shah Alam द्वितीय on which of the following dates? किस डेट को यह उन्होंने प्राप्त किया था दीवानी अधिकार? तो ऑप्शन नंबर 3 12 अगस्त 1765 को, 12 अगस्त 1765 को उन्होंने दीवानी अधिकार प्राप्त किए थे, 12 अगस्त 1765। प्रश्न संख्या 318 की ओर है। 22 जनवरी 1760 को बांडीवास के युद्ध में किसने किसको हराया था? किसने किसको था? फ्रांसीसी फौज ने ब्रिटिशर्स को हराया था, यानी फ्रांसीसी और ब्रिटिश के बीच हुआ था बांडीवास का युद्ध जो 1760 में हुआ था। फ्रांसीसी सेना की हार हुई थी और जो तिथि थी इसकी 22 जनवरी 1760। इसके जो स्थान थे वह बांडीवास जो कि तमिलनाडु में है, और इसका जो परिणाम हुआ था अंग्रेज जीते थे और फ्रांसीसियों को पांडिचेरी उन्हें सौंपना पड़ा था। इस तरह से इस युद्ध के बाद ही भारत में फ्रांसीसियों की राजनीतिक शक्ति समाप्त हो गई थी। तो इतनी सारी जानकारी आप इस प्रश्न से जरूर ध्यान में रखेंगे। प्रश्न संख्या 319 की ओर है। The capital of Sikh power under the Maharaja Ranjit Singh was का सही जवाब होगा लाहौर। रंजीत सिंह के समय उसकी राजधानी थी लाहौर थी। याद रखिए लाहौर राजधानी थी। महाराजा रंजीत सिंह जो शेर पंजाब के नाम से भी जाने जाते थे, उनका जो शासनकाल था 1281 12 अप्रैल 1801 से लेकर के 27 जून 1839 तक था। इनका जो राज्याभिषेक हुआ था वह लाहौर में हुआ था और इनका निधन भी लाहौर में ही हुआ था। तो इस तरह से इसके बारे में सही जानकारी अब लाहौर है। प्रश्न अगले प्रश्न क्यों है। The practice of sati in India was abolished by whom? Sati Lord William Bentinck, Lord William Bentinck इसका सही जवाब होगा option number 2। Lord William Bentinck जिनका कार्यकाल 1828 से 1835 ईस्वी तक था, भारत के पहले गवर्नर जनरल थे। इन्होंने ही 1829 ईस्वी में सती प्रथा को समाप्त कर दिया था। याद रखिए इसका सही जवाब लॉर्ड विलियम बेंटिक होगा। प्रश्न संख्या 321 की ओर है। Who among the following is known for suppression of the thugs in India? यानी भारत में ठगी को दबाने का श्रेय किसको जाता है? तो कैप्टन स्लीमैन को जाता है। ऑप्शन नंबर 2 इसका सही जवाब होगा। Major general sir William Henry Sleeman मूल रूप से यह एक सैनिक थे जो बाद में प्रशासक बन गए थे। 1835 में जब लॉर्ड विलियम बेंटिक द्वारा ठगी एवं डकैती विभाग बनाया गया और विलियम हेनरी स्लीमैन को इसका अध्यक्ष बनाया गया था, तभी यह घटनाएं हुई थी। तो इतनी सी जानकारी इस प्रश्न से जरूर ध्यान में रखेंगे।
प्रश्न संख्या 322 की ओर है। Tipu Sultan was defeated and killed in which of the following battles. Tipu Sultan किस में मर गए थे और हार भी गए थे? तो फोर्थ एंग्लो मैसूर वार में, चतुर्थ आंग्लो मैसूर युद्ध में वह ऐसी घटनाएं हुई थी। तो ऑप्शन नंबर 3 इसका सही जवाब होगा। फोर्थ आंग्लो मैसूर युद्ध 1798 से 99 के बीच में हुआ था। टीपू सुल्तान और ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में हुआ था। 4 मई 1799 को टीपू सुल्तान की मृत्यु हो गई थी, युद्ध में ही हो गई थी, और अंग्रेजों ने श्रीरंगपट्टनम पर अधिकार कर लिया था। अंग्रेजों ने मैसूर पर अपना नियंत्रण स्थापित करने के पुराने वाडियार वंश को, जो अल्पायु शासक कृष्ण राज द्वितीय को सत्ता सौंपकर उससे सहायक संधि कर ली थी। तो इतनी सारी जानकारी इस प्रश्न से जुड़ी हुई और भी ध्यान में रखेंगे। प्रश्न संख्या 323 की ओर है। यह कथन और कारण से जुड़ा हुआ प्रश्न है। जरा एक बार कथन को पढ़ते हैं। भारत में अनुबंधित मजदूरी इंडेंचर्ड व्यवस्था का प्रारंभ 1834 ईस्वी में किया गया था, जिसके तहत ब्रिटिश उपनिवेशों में गन्ना बगानों में भारत से मजदूर भर्ती किए जा सके। यह एक सही कथन है। और कारण की अगर बात करें तो अनुबंधित मजदूरी व्यवस्था को भारत में शुरू करने का तात्पर्य 19वीं शताब्दी यानी 19वीं सदी में व्याप्त अकालों से पीड़ित गरीबों को राहत दिलाने से था, यानी यह भी सही है। यानी कथन और कारण दोनों सही है। इसका मतलब ऑप्शन नंबर 1 इसका सही जवाब होगा। अगले प्रश्न की ओर है। प्रश्न संख्या 324, ऑथर है और उनके वर्क्स हैं। अब ध्यान दीजिए, इसके ऑथर हैं, वर्क्स तो पहले इसका क्या है, रामचंद्र गुहा, एक गांधी बिफोर इंडिया, इनके द्वारा रचना रची गई थी। ऑप्शन नंबर 1 का फोर्थ होगा। भिखू पारेख जो है वो गांधीज पॉलिटिकल फिलोसफी इसकी रचनाकार है। मार्गरेट चटर्जी ये गांधीजी रिलीजियस थॉट है। और उसके बाद एरिक एच एरिक्सन ये गांधीज ट्रूथ, गांधी जी के सत्यता के बारे में, यानी 4 3 2 1, 4 3 2 1। जरा ऑप्शन को देखते हैं कौन सा ऑप्शन है, 4 3 2 1, ऑप्शन नंबर 2 इसका सही जवाब होगा, ऑप्शन नंबर 2। अगले प्रश्न की ओर है। प्रश्न संख्या 325 की ओर है। यह भी ऑथर और बुक्स से जुड़ा हुआ है, यह ऑथर और बुक से जुड़ा हुआ है। तो इसमें देखिए इसका जो क्रम है, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद यह 2 से जुड़ा हुआ है, Indian wins freedom, India wins freedom, और Dada Bhai Naoroji poverty and un British rule in India, poverty and British rule in India, Bal Gangadhar Tilak, यह बाल गंगाधर तिलक जो थे वह Arctic home of the Aryans, और महात्मा गांधी हिंद स्वराज, यानी second third fourth 1, second third fourth 1, option number 1 इसका सही जवाब होगा। अगले प्रश्न की ओर है। प्रश्न संख्या 326 की ओर है। Who among the following were the parallel but not alternative streams of agitations। याद रखिए इसका जो सही जवाब होगा 1 3 एंड 4 होगा, 1 3 एंड 4, ऑप्शन नंबर 2 होगा, ऑप्शन नंबर 2 ऑप्शन, यानी गदर मूवमेंट 3 जो Indian National Army and fourth जो the Royal Indian Navy revolt. इस तरह से इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 2। अगले प्रश्न की ओर है। प्रश्न संख्या 327। आपको क्रोनोलॉजिकल देखिए, निम्नलिखित सामाजिक अधिनियमों को उनके लागू होने के आधार पर कालक्रम के अनुसार व्यवस्थित कीजिए। सबसे पहली बात करेंगे ए में, ध्यान रखना इसका जो पहला ऑप्शन 3 आएगा ना, 3 जो विनिमय 6 विनियम 6 जिसमें बच्चों को बलि की हत्या, बच्चों की बलि को हत्या घोषित किया गया, बच्चों की बलि को हत्या को ऑप्शन नंबर 1 यह होगा। फिर उसके बाद है विनिमय 17 जिसमें बंगाल प्रेसिडेंसी में सती प्रथा को गैर कानूनी घोषित किया गया था। याद रखिएगा 1829 में ऐसी घटनाएं हुई थी। और उसके बाद जो है वह इंडिया एक्ट 5th जिसमें भारत में गुलामी प्रथा को गैर कानूनी घोषित किया गया, ये 1843 में हुआ था। और एक्ट जो है 31st जिसमें ईसाई धर्म परिवर्तकों के लिए विरासत का प्रावधान किया गया था, यह 1850 में हुआ था। तो इस तरह से इनका सही क्रम जो है वह ऑप्शन नंबर 1 होगा, 3 4 1 2। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या 328 कथन और कारण से जुड़ा हुआ है। कथन देखिए, इसमें लिखा हुआ सन 1800 में प्रारंभ हुए फोर्ट विलियम कॉलेज का उद्देश्य ईस्ट इंडिया कंपनी के रोजगार के लिए लेखक एवं कैडेट का प्रशिक्षण करना था। यह सही स्टेटमेंट है। और सर विलियम जोन्स का संस्कृत के अध्ययन का मुख्य उद्देश्य न्यायपालिका में हिंदू कानून का सार संग्रह रचित करना था। यह भी सही स्टेटमेंट है। यानी कथन और कारण दोनों सही है, किंतु ए का सही स्पष्टीकरण आर नहीं है। ऑप्शन नंबर 2 इसका सही जवाब होगा। अगले प्रश्न क्यों है, प्रश्न संख्या 329। अब इसमें भी करना है सही। देखिए, उपनिवेशवाद की आर्थिक आलोचना संबंधित निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? इसका मतलब यह जो सही कथन है ऑप्शन नंबर 1 इसका सही जवाब है। केवल 1 और 3, केवल 1 और 3 इसका सही जवाब होगा। यानी पहला स्टेटमेंट सही है और तीसरा स्टेटमेंट राष्ट्रवादियों ने बल दिया कि यद्यपि वह ब्रिटिश साम्राज्य की शासकीय आवश्यकताओं में सहायक था, किंतु इसके फलस्वरूप समृद्धि भी आई थी। तो ऑप्शन नंबर 1 और 3 इसका सही जवाब होगा। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या 320 की ओर है। अब निम्नलिखित संगठनों को उनके स्थापित होने की तिथि से कालक्रम के अनुसार उनको क्रम से व्यवस्थित कीजिए। इसका सही जवाब होगा, इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर 2। ऑप्शन नंबर 2 इसका सही जवाब होगा। चूँकि ऑप्शन जो पहला जो है ना फर्स्ट में आएगा अखिल भारतीय मजदूर संघ, मजदूर संघ कांग्रेस AITUC, यह फर्स्ट नंबर पे आएगा। फिर उसके बाद सेकेंड नंबर पे आएगा भारतीय स्वतंत्र मजदूर पार्टी जो कि डॉक्टर BR Ambedkar के द्वारा, और तीसरा था वह फोर्थ वाला हिंदुस्तान समाजवादी गणतांत्रिक संघ, और उसके आगे जो है भारतीय राष्ट्रीय मजदूर संघ INTUC। इस ऑप्शन नंबर 2 इसका सही जवाब होगा। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर, 331 में प्रश्न की ओर। चैंग काई शेक की सेनाओं के प्रबल दबाव में माओ जिंदोंग ने किस वर्ष में साम्यवादी वाहिनी के लॉन्ग मार्च का नेतृत्व किया था? तो ऑप्शन नंबर 3 अक्टूबर 1934 इसका सही जवाब होगा। अगले प्रश्न की ओर है, प्रश्न संख्या 332 की ओर है। किस वर्ष में चैंग काई शेक ने साम्यवादियों को विघटित और रूसी परामर्शदाताओं को वापस भेजा? इसका सही जवाब होगा 1927 में। ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब होगा 1927। अगले प्रश्न की ओर है, under the Meiji restoration who became the first prime minister of Japan also drafted Japan Meiji constitution? इसका सही जवाब होगा Hirobumi, option number Ito Hirobumi, option number 1 इसका सही जवाब है। अगले प्रश्न की ओर है, अगले प्रश्न 334 की ओर। Which one of the following it did not constitute the lowest segment of the feudal society in the Europe? इसका सही जवाब होगा ट्रेडर्स, ऑप्शन नंबर 4 इसका सही जवाब है। अगले प्रश्न की ओर है, प्रश्न संख्या 35, निम्नलिखित में से कौन सा यूरोप में सामंतवाद के पतन का कारण नहीं था? कौन सा कारण नहीं था? इसका जवाब होगा काली मृत्यु ब्लैक डेथ, एक विनाशकारी प्लेग जो यूरोप के अधिकांश भाग में फैल गया था, यह था। इसका जो सही जवाब होगा यह तो था, लेकिन नई आर्थिक नीति यह भी था, और उत्पादन क्षमता में सुधार के कारण खाद्य पदार्थों की कीमतों का बढ़ना यह नहीं, निरंकुश राजतंत्र का उदय, यानी ऑप्शन नंबर 3 इसका सही आंसर होगा, चूँकि इसमें पूछा गया कि पतन का कारण नहीं था, तो ऑप्शन नंबर 3 इसका आंसर होगा। अगले प्रश्न की ओर है, प्रश्न संख्या 336, द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान दूसरे राज्यों से कच्चा माल प्राप्त करने के लिए जापान ने किस प्रकार का कार्यक्रम शुरू किया? यह बृहद ईस्ट एशिया सह समृद्धि क्षेत्र कार्यक्रम का शुरुआत किया था। ऑप्शन नंबर 2 इसका सही जवाब होगा। अगले प्रश्न की ओर है, प्रश्न 337, which one of the following statement is not correct? वह कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है? इसका सही जवाब होगा Japan received informal support from Russia's allies France and Germany to be aggressive against Russia. यह सही स्टेटमेंट नहीं, ऑप्शन नंबर 4, बाकी सारे स्टेटमेंट सही हैं। अगले प्रश्न की ओर है, प्रश्न संख्या 338 की ओर है। मेजी काल में जापान ने किन दो देशों कंपनियों के विरुद्ध युद्ध में विजय प्राप्त की थी? मेजी काल में जापान ने किन दो देशों के बीच में विजय प्राप्त की थी? इसका सही जवाब होगा चीन एवं रशिया, चीन एवं रशिया। ऑप्शन नंबर 3 इसका सही जवाब है। प्रश्न संख्या 339 की ओर है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन पुनर्जागरण काल के विषय में सही नहीं है? सही नहीं है तो पुनर्जागरण काल के बौद्धिक लोगों ने मानवतावाद पर आक्रमण कायम रखा था, यह सही स्टेटमेंट नहीं था। ऑप्शन नंबर 3। अगले प्रश्न क्यों है? प्रश्न संख्या 340, आपको मिलान करना है। ये स्कल्पचर है, उनके वर्क हैं, यानी ऑप्शन नंबर 2 इसका सही जवाब होगा। ऑप्शन नंबर 2। सबसे पहले माइकल एंजेलो जो थे वो the last सपर, और उसके बाद राफेल सानिजो जो कि सिस्टीन मोडोना जो भी है ऐसे जुड़ा हुआ है थर्ड से। लियोनार्डो दा विंकी यह जो था fresco painting in Saint Petersburg church, और टिटियन जो Assumption of the Virgin, option number 1, यानी ऑप्शन नंबर 2 इसका सही जवाब है। तो इस तरह से इनका क्रम याद रखिएगा थोड़ा सा। अगले प्रश्न की ओर है, प्रश्न संख्या 341 की ओर है। अब यह भी कथन और कारण से जुड़ा हुआ है, कथन और कारण से जुड़ा हुआ है, यानी ताम्रपाषाण काल में सामाजिक असमानताएं प्रारंभ हो चुकी थी, यह सही है। और यह लोगों की सांस्कृतिक प्रथाओं को में दिखाई देता है, यह भी सही है। लेकिन ए और आर दोनों तो सही है, आर ए की सही व्याख्या नहीं करता है, तो ऑप्शन नंबर 2 इसका सही जवाब होगा। ऑप्शन नंबर 2 इसका सही जवाब होगा। अगले प्रश्न की ओर है 342, which of the following was the principal city of Ashoka Mahajanapada? या अशोक के अशक महाजनपद का प्रमुख नगर जो कौन था वह पोतन, याद रखिएगा पोतन। ऑप्शन नंबर 4 इसका सही जवाब हो, अशक। प्रश्न संख्या 343 की ओर है। Arrange the following eras in chronological order with reference to their beginning. अब इनको सही क्रम में सजाना है, तो सबसे पहले आएगा 4 मालवा ईरा, उसके बाद आएगा शक ईरा, उसके बाद आएगा कलाचूरी ईरा और बल्लभी ईरा, यानी ऑप्शन नंबर 4 इसका सही जवाब होगा। अगले प्रश्न की ओर है, प्रश्न संख्या 344, which of the following Gupta ruler had issued Ashwamedha type coins? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 2 एंड 4, समुद्रगुप्ता और कुमार गुप्त प्रथम, समुद्रगुप्त एंड कुमार गुप्त प्रथम, ऑप्शन नंबर 4 इसका सही जवाब होगा। अगले प्रश्न की ओर है, प्रश्न संख्या 345 की ओर है। पेलोपोनेसियन युद्ध लड़ा गया था, यह कहाँ लड़ा गया था? एथेंस और स्पार्टा के मध्य। किन के बीच? तो एथेंस और स्पार्टा के मध्य लड़ा गया था पेलोपोनेसियन युद्ध, ये एथेंस और स्पार्टा के बीच लड़ा गया था। ऑप्शन नंबर 2 इसका सही जवाब होगा। प्रश्न 346 की ओर है, by which of the following years the long and arduous conquest of peninsular Italy by the Roman was complete? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 2, 266 BC, 266 BC। Option number 2 इसका सही जवाब होगा। अगले प्रश्न की ओर है, प्रश्न संख्या 347, identify among the following authors a female writer. Female writer कौन थे? तो अंडाल। ऑप्शन नंबर 3 इसका सही जवाब होगा, फीमेल राइटर अंडाल। अगले प्रश्न की ओर है, 348वां प्रश्न, मैच करना है, राइटर और पर्सन टेक्स्ट है, इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर, अच्छा इसमें देखते हैं, इसमें फर्स्ट का थर्ड, मिन्हास सिराज, तबकात नासरी, जियाउद्दीन बर्नी, फतवा ए जहाँदारी और इसामी जो है वह फतवात ए सलातीन और याहुया बिन अहमद और तारीख ए मुबारक शाही। ऑप्शन नंबर सेकेंड, यानी third, first, fourth and second, option number 4 इसका सही जवाब है। अगले प्रश्न की ओर है, प्रश्न संख्या 349, which of the following lands under the Akbar were assessed at full rates. इसका सही जवाब होगा पोलज और Parvati, Polaj and Parvati. Option number 1 इसका सही जवाब होगा, पोलज एंड परवती। ये दोनों ऐसा जगह था जो अधिक कीमत पे किया करता था। ऑप्शन नंबर 1 इसका सही जवाब होगा। अगले प्रश्न की ओर है, प्रश्न संख्या 350, शाहजहां ने अपने बल्ख और बदख्शां अभियानों के दौरान किस सूफी संत की सेवाएं प्राप्त की थी? तो नक्शबंदी सूफी। ऑप्शन नंबर 2 इसका सही जवाब होगा। तो ये थे प्रश्न कुल मिलाकर के। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह जो कथन है, यह कथन क्वेश्चन है यहाँ पर 351 का कि विजयनगर का एक अत्यंत दर्शनीय मंदिर हजारा राम मंदिर था, यह सही है। दूसरा, संभवतः हजारा राम मंदिर का प्रयोग केवल राजा और उनके परिवार के द्वारा ही किया जाता था, यह भी सही है। और मंदिर की आंतरिक दीवारों पर उत्कीर्णित पैनलों में रामायण से लिया गया दृश्यांश सम्मिलित है, यह भी सही है। मंदिर परिसरों की एक मुख्य विशेषता रथ गलियां थी, यह गलत है। ऑप्शन नंबर 1 इसका सही जवाब होगा। अगले प्रश्न की ओर है 352, which of the following earliest Mughal manuscript was ordered to be painted by the Akbar. निम्नलिखित में किस मुगल पांडुलिपि को अकबर ने सर्वप्रथम चित्रित करने का आदेश दिया था? यह था हजमनामा, हजमनामा, ऑप्शन नंबर 1। अगले प्रश्न की ओर है, प्रश्न संख्या 353 की ओर है। The Mongol tribe was formed after the unification of Turkic and Mongols tribes under the Genghis Khan in which of the following years. इसका सही जवाब 1206, ऑप्शन नंबर 4 इसका सही जवाब होगा। अगले प्रश्न की ओर है, प्रश्न संख्या 354, राष्ट्रवाद एवं ब्रिटिश विरोधी भावनाओं के ज्वार के चढ़ते सरकार ने क्रेडिट एवं स्टिक की नीति अपनाई। मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार, यदि क्रेडिट का उदाहरण हो तो उसमें कौन सा कौन सा स्टिक का प्रतीक है? इसका सही जवाब होगा रॉलेट एक्ट, ऑप्शन नंबर 1 याद रखना है, इसका सही जवाब होगा रॉलेट एक्ट। अगले प्रश्न 355 की ओर है। निम्नलिखित में से कौन सा 1857 की क्रांति का कारण नहीं था? 1857 कारण नहीं था, तो यह याद रखिए। तो अत्यधिक करों के भार ने कृषक समुदाय को ऋणग्रस्त एवं निर्धन बना दिया था, यह तो था। परंपरागत भू संपत्ति वाले उच्च वर्ग ने अपनी शक्ति एवं विशेष का अधिकार खो दिए थे, यह भी था। ईसाई धर्म प्रचारकों ने विद्रोहियों को क्रांति के लिए उकसाया था, यह गलत है। लॉर्ड डलहौजी का हड़प नीति, यानी 1, 2 और 4 तो था, पूछा गया कौन सा नहीं था, ऑप्शन नंबर 3 इसका सही जवाब होगा। अगले प्रश्न की ओर है। प्रश्न 356, सर माइकल ओ डायर की हत्या के लिए कौन सिख राष्ट्रभक्त पर ब्रिटिश हुकूमत ने मुकदमा चलाकर फांसी दे दी थी? Sardar Udham Singh. Sardar Udham Singh, option number 3 इसका सही जवाब होगा। अगले प्रश्न की ओर है। Who was the first elected president of All India Depressed Classes Association formed in 1926? 1926 में गठित अखिल भारतीय दलित वर्ग संस्था के पहले निर्वाचित अध्यक्ष कौन थे? Rao Bahadur MC Raja. Rao Bahadur MC Raja, option number 2 इसका सही जवाब होगा। अधिकतर लोग इसको डॉक्टर BR Ambedkar लिखेंगे, लेकिन इसका सही जवाब होगा राव बहादुर MC राजा। अगले प्रश्न की ओर है। प्रश्न संख्या 358, सितंबर 1905 में रूस जापान युद्ध की समाप्ति के बाद कहाँ रूस और जापान के मध्य संधि पर हस्ताक्षर हुए थे? इसका सही जवाब होगा पोर्ट्समाउथ, ऑप्शन नंबर 4 इसका सही जवाब है। अगले प्रश्न की ओर है। प्रश्न संख्या 359, निम्नलिखित में से कौन सा औद्योगिक क्रांति का प्रभाव नहीं है? औद्योगिक क्रांति पर उपभोक्ता वस्तुओं की कमी, उपभोक्ता वस्तुओं की कमी यह प्रभाव नहीं है। बाकी फैक्ट्रियों ने ग्रामीण लोगों को रोजगार प्रदान किया तो सही था। पूंजीवाद एवं उद्यमी वर्ग उदय हुआ था और औद्योगिक मजदूर वर्ग का शोषण हुआ था, यह भी हुआ। लेकिन पूछा गया प्रभाव नहीं है, तो यह ऑप्शन नंबर 1 इसका सही जवाब होगा। अगले प्रश्न की ओर 360, which one of the following statements regarding Renaissance is not correct है ना? कौन सा पुनर्जागरण काल के विषय में कौन सा कथन सही नहीं है? तो पुनर्जागरण काल एक ग्रामीण वातावरण की उत्पत्ति थी, यह सही नहीं है। दूसरा, आर्थिक विकास ने इटली में पुनर्जागरण काल की नींव रखी थी, यह सही स्टेटमेंट है। इटली के शहरों में उपस्थित धन संपदा भी पुनर्जागरण काल के आविर्भाव का एक महत्वपूर्ण कारक था, यह भी सही है। अभिजात वर्ग द्वारा प्रदत्त संरक्षण की पुनर्जागरण काल के उद्गम तथा परिपक्वता में महत्वपूर्ण भूमिका थी, यह भी सही है। यानी ऑप्शन 1 गलत है, बाकी तीनों सही है। तो इस तरह से ये थे प्रश्न। उम्मीद करता हूँ सारी बात समझ गए होंगे। Thank you so much. आपके पेपर में अच्छे मार्क्स आए ऐसी अपेक्षा है। Thank you.